हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का इस LAPLACE TRANSFORM की नई सेशन में, जहां पे हम कर रहे हैं बेसिक फॉर्मूला एंड उसके प्रूफ। ऑब्वियसली सीधा सीधा टेबल बना के नहीं देते बाबा जी, यहां पे पूरी की पूरी प्रूफ के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस सेशन नंबर फोर को, जहां पे आप कहोगे ये दिल मांगे मोर। चलिए फटाफट से मोहब्बत वाली लाइक तो बनती बनती है, प्यार भरी शेयर बनती है कि क्योंकि सभी जानते हैं शेयरिंग इज एब्सोल्युटली वाला केयरिंग। फटाफट से शेयर कर दीजिए और जिनके साथ शेयर किया ना, पकड़ पकड़ के उनसे सब्सक्राइब जरूर कराइएगा, क्योंकि हिंदुस्तान में, हिंदुस्तान में हमारा एजुकेशनल कंटेंट आगे बढ़ना बहुत जरूरी है, वो भी कॉन्सेप्चुअल कंटेंट आगे बढ़ना बेहद ज्यादा जरूरी है। अभी तक Instagram channel, Telegram handle, WhatsApp group, ये सब कुछ ज्वाइन नहीं किया तो क्या किया? नाम तो आप जानते हो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में होती है, फटाफट जाके hit that link and connect with us. तो चलिए शुरुआत करते हैं। लास्ट टाइम देखिए, पहली सेशन में कांस्टेंट का LAPLACE TRANSFORM हमने एक्सप्लेन किया, उसके बाद एक्सपोनेंशियल का किया, उसके बाद ट्रिग्नोमेट्री का किया। आज बारी आ चुकी है हाइपरबोलिक फंक्शन का LAPLACE TRANSFORM कैसे निकाला जाता है एंड उसके साथ साथ एल्जेब्रिक जो फंक्शंस होते हैं इनके LAPLACE TRANSFORM कैसे हम फाइंड आउट कर पाएंगे। तो चलिए, क्या आप सब लोग रेडी हो? ओहो हो, यो यो तो बनता है, कमेंट बॉक्स में फटाफट वाला यो यो बनता है बॉस। शुरुआत करते हैं LAPLACE TRANSFORM, यहां पे लिखना बनता है Laplace transform of hyperbolic, hyperbolic function, hyperbolic function. चलिए चलिए चलिए, मचाएंगे शोर चारों ओर इस दरबार की ओर। चलिए Laplace transform of hyperbolic function. अब what do you mean by hyperbolic? आ, ये तो बनता है सर, क्या होता है हाइपरबोलिक? चलिए हम बता देते, बड़ी ध्यान से लगन से सुनना मैं क्या कह रहा हूं। लास्ट टाइम हमने एक फॉर्मूला देखा था e raise to I theta का। क्या बोला? E raise to I theta का मतलब एक्सपोनेंशियल को आप ट्रिग्नोमेट्री में कन्वर्ट कर सकते हो। कब? जब ये इमेजिनरी पार्ट हो जावे तब। तो e raise to I theta को आप कैसे लिख सकते हो? Cos theta plus I sine of theta. Absolutely plus है तो प्लस, माइनस है तो माइनस, इतना सिंपल है। लेकिन हमारे हाइपरबोलिक को इसको कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है वो आज हम आपको बताना चाहते हैं। तो यहां पे हम लिखना चाहते हैं शाइन ऑफ एटी, शाइन बोलेगा तो साइन हाइपरबोलिक। अच्छा एटी नहीं लिखता हूं मैं, थीटा लिखता हूं, ठीक है। थीटा तो सबके लिए वाकिफ रहते हो आप लोग। तो शाइन, साइन हाइपरबोलिक थीटा हम लिखना चाहते हैं जिसका फॉर्मूला बनेगा e raise to theta minus e raise to minus theta whole divided by two. एक बात यहाँ पे छपवा लीजिए, टैटू की तरह यहाँ पे माथे पे छपवा लीजिए, हाइपरबोलिक में इमेजिनरी टर्म कभी नहीं आती। क्या बोला मैंने? हाइपरबोलिक में इमेजिनरी टर्म कभी नहीं आती। ओहो हो हो। तो चलिए यहाँ पे कॉस ऑफ थीटा का क्या बनेगा? That is e raise to theta plus e raise to minus of theta whole divided by two. ओहो हो, स्माइल के साथ होल डिवाइडेड बाय टू। चलिए अब यहाँ पे सपोज मैंने थीटा के जगह पे दिया एटी, ठीक है, एटी मतलब मेरा एंगल जो है वो ए इंटू टी है, तो यहाँ पे बनेगा e raise to A T minus of e raise to minus of A T whole divided by two. इतना सिंपल ये फॉर्मूला। आहा, चलिए कॉस के लिए भी कर देते। कॉस ऑफ एटी बनेगा e raise to A T plus e raise to minus of A T whole divided by two. तो चलिए मैंने इन टर्म्स ऑफ थीटा भी हाइपरबोलिक का फॉर्मूला लिख दिया है, मैंने इन टर्म्स ऑफ एटी भी लिख दिया है। अब हम चाहते हैं इसका LAPLACE transform फाइंड आउट किया जाए, तो चलिए कर लेते हैं, मजाक मजाक में हो जाएगा इसका LAPLACE transform. देयरफॉर पहला चीज Laplace of sine of A T हम यहाँ पे फाइंड आउट करना चाहते हैं, शाइन ऑफ एटी। तो यहाँ पे क्या बनेगा, लाप्लास ऑफ ब्रैकेट की अंदर e raise to A T minus of e raise to minus of A T whole divided by two. Uh, sir exponential में क्यों किया, हाइपरबोलिक का डायरेक्ट नहीं हो सकता क्या? एब्सोल्युटली हो सकता है, लेकिन एक्सपोनेंशियल की मैंने मदद ले ली क्योंकि ऑलरेडी एक्सपोनेंशियल का LAPLACE transform कैसे निकाला जाता है वो हम सीख चुके हैं। नहीं पता आपको? आ, प्रीवियस सेशन तो देखना चाहिए भैया, डायरेक्टली यहाँ पे आओगे तो नहीं समझोगे। प्रीवियस सेशन जरूर देखना, तब आएगा ना मजा बेडू। ओहो हो, चलिए तो ये वन बाई टू को हमने बाहर ले लिया है ना, डिनोमिनेटर का कोई काम है नहीं। चलिए तो इसको लाप्लास को सेपरेट करा देते हैं, Laplace of e raise to A T minus Laplace of e raise to minus of A T and फिर ये ब्रैकेट को हर हमने कर दिया कंप्लीट। अच्छा, एक्सपोनेंशियल का LAPLACE transform मेरे ख्याल से अभी तक ऐसे मैं एज्यूम करके चल रहा हूँ कि सारे बच्चे वो सेशन देख के आए हैं, नहीं देख के आए तो मैं यहाँ पे फॉर्मूला लिखना चाहता हूँ, एक सिंपल सी टेक्निक आपको बताना चाहता हूँ एक्सपोनेंशियल की। अगर प्लस है तो एस माइनस एस ए होगा, अगर माइनस है तो एस प्लस ए होगा। क्या बोला? आ, प्लस है तो एस माइनस ए होगा, ऑपोजिट साइन भैया।
समझ रहे हो, क्योंकि time and frequency inversely proportional है, तो टाइम पॉजिटिव में तो फ्रीक्वेंसी नेगेटिव में होनी बनती है बॉस। तो यहाँ पे वन अपॉन वन अपॉन ये बनेगा, देखिए S minus A minus one upon ये बनेगा एस प्लस ए। क्या बात है, क्या बात, क्या बात। चलिए इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करा देते हैं, क्या कहते हो, क्रॉस मल्टीप्लाई करा देते हैं। ये बनेगा एस प्लस ए माइनस ये बनेगा S minus A whole divided by ये दोनों चीज़ें मल्टीप्लाई हो जाएगी और कर दिया इनको सीधा सीधा मल्टीप्लाई। आहा हा, चलिए तो ये ब्रैकेट को भी ओपन कर दो, S plus A minus S plus A whole divided by A minus B A plus B का फंडा डिनोमिनेटर में हमें यूज करना पड़ेगा, that is S minus A S plus A, that will give you S square minus of A square, जो यहाँ पे हमने मचा दिया S square minus of A square. कड़क वाला यार, कड़क वाला। चलिए चलिए अब आएगा ना मजा, देखो देखो, which is equal to one by two S S cancel हो गई, सीधा सीधा कट कर देने का, मजाक मजाक में कट कर देने का। ये बनेगा two A whole divided by S square minus of A square. Two two भी आप आराम से कट कर सकते हो। एंड फाइनल फॉर्मूला आपके सामने ये रहा, sine of A T which is equal to A upon S square minus of A square. क्या बात है सर, क्या बात है, मजा आ गई, बल्ले बल्ले हो गई जी, बल्ले बल्ले हो गई। एक डांस तो होना बनता है, क्या बात है। चलिए सिमिलरली कॉस हाइपरबोली के लिए भी करा देते हैं फटाक से। तो ये बनेगा लाप्लास ऑफ, यहाँ पे मैं थोड़ा फास्ट जाऊंगा, cos of A T which is equal to Laplace of bracket के अंदर e raise to A T plus e raise to minus of A T whole divided by two, bracket gots completed. तो ये वन बाई टू को बाहर निकाला, ब्रैकेट के अंदर Laplace of e raise to A T बना plus Laplace of e raise to minus of A T बना। एंड फिर जाके इनका लाप्लास ऑलरेडी हमें पता है, मैंने माथे पे टैटू छपवाया था, प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस, तो यहाँ पे प्लस है तो ये बनेगा one upon S minus A plus one upon S plus A, कड़क वाला। इसको एब्सोल्युटली क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे जो लास्ट वाली डेरिवेशन में हमने किया हुआ है। सेम कहानी है, बस बीच में जो साइन प्रीवियस डेरिवेशन में माइनस थी, इस डेरिवेशन में वो प्लस हो चुकी है। ओके जी, यहाँ पे s माइनस ए बनेगा, यहाँ पे s प्लस ए बनेगा, ब्रैकेट कंप्लीटेड, ए ए को कट कर दिया, S plus S बन चुका है टू एस, तो ये बनेगा वन बाई टू ब्रैकेट के अंदर two S upon S square minus of A square, two two cut हो गया और ये फाइनल आंसर हमें यहाँ पे मिल चुका है। चलिए तो ये फाइनल आंसर यहाँ पे लिख देते हैं, Laplace of cos of A T which is equal to S upon S square minus of A square. वाह जी वाह, हाइपरबोलिक साइन भी हो गया, कॉश भी हो गया। अब बचता है, अब बचता है एल्जेब्रिक, वो हम कर रहे होंगे नेक्स्ट सेशन में। इस सेशन की फॉर्मूला लिस्ट कंप्लीट कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में इतनी जोश जुनून और ताकत के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and thank you so much guys.